Hey guys, so welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपना आफ्टरनून से लेकर नाइट डिनर तक का रूटीन। I hope कि आपको पसंद आएगा। थोड़ा सा भी पसंद आता है, फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं and share with your family and friends. And thank you everyone for watching my video. So let's start today's vlog.
Hey guys, so welcome back to my channel. और अभी बज चुके हैं बारह पंद्रह हो चुके हैं फ्रेंड्स। मैं थोड़ा सा अपना काम करने लगी थी तो आज थोड़ा सा देर हो चुकी है। रोशनी गई है स्कूल, थोड़ी देर में वो भी आ जाएगी फ्रेंड्स। और मैं चलती हूँ Kitchen में खाना वगैरह बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं जो है ना कट कर लूँगी सब्जी ताकि फटाफट से जो खाना बन जाए। तो पहले उसकी तैयारी कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आज मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो चलिए चलते हैं Kitchen की ओर।
तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ Tawa pulao की रेसिपी। तो इसके लिए सबसे पहले बासमती राइस को मैंने आधे घंटे के लिए फुला के रख दिया था। फिर उसके बाद इसको बॉईल कर लिया है अभी और इसके बाद छान लिया था। ओनली 90% मैंने इसे कुक किया था। अगर ज़्यादा कुक कर देंगे तो टूट जाता है चावल। तो इसको छन्नी में छान के बड़े प्लेट में मैंने डाल दिया है ताकि ये ठंडा हो जाए। जब ठंडा हो जाएगा तो चावल टूटेंगे भी नहीं, अच्छे बनेंगे। दो आलू को मैंने बॉईल करके रख लिया इसमें डालने के लिए।
तो फ्रेंड्स, ये एक्चुअली पाव भाजी Tawa pulao होता है। आप चाहे तो इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं, बट मेरे पास पनीर नहीं था। इसको बोलते हैं पाव भाजी Tawa pulao क्योंकि इसमें थोड़ा सा पाव भाजी का मसाला जाएगा। सेम प्रोसेस होता है जैसे हम पाव भाजी बनाते हैं ना, बस इसका जो फ्लेवर होता है सारा कुछ चावल में आ जाते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये वन पॉट जैसा मील हो जाता है, आप इसको भी फटाफट से बना के खा सकते हैं। तो सारी सब्जी अभी मैं काट रही हूँ, बस थोड़ा सा प्याज कट करना रह गया है और ये जल्दी बन भी जाता है। आप चाहे तो लेफ्ट ओवर राइस से भी ना आप कर सकते हो, बचे हुए चावल से भी।
तो मैंने सारी सब्जी को बारीक चॉप कर लिया है फ्रेंड्स। अब तड़का लगाएंगे तो ये Tawa pulao काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है फ्रेंड्स। बाहर में जब आप खाते हो ना street style food में, तो ये भी शामिल होता है। बड़े से तवा में ये बनता है फ्रेंड्स। सबसे पहले तेल डालना है, फिर बटर का फ्लेवर इसमें अच्छा आता है क्योंकि ये पाव भाजी वाला टेस्ट वाला Tawa pulao होने वाला है। तो बटर ज़रूर ऐड कीजिएगा तेल के साथ। और इसमें साथ में जीरा ऐड करना है। जीरा को हल्का सा पकने देते हैं। इसके बाद मैं ऐड करूँगी बारीक चॉप किया हुआ बीन्स, प्याज है, गाजर है, शिमला मिर्च है और इन सबको हाई फ्लेम पर इसको भून लेंगे। ओवर कुक नहीं करना है, थोड़ा सा बाइट आने देना है। सब्जी को ज़्यादा कुक कर देते तो वो टेस्ट नहीं आता है फ्रेंड्स। अब मैंने इसमें थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। आप चाहे तो बारीक चॉप किया हुआ अदरक लहसुन पहले से ही सब्जियों के साथ डालकर भून सकते हैं। तो इसको पकने के बाद मैंने इसमें डाला है फ्रोज़न मटर, क्योंकि अभी फ्रेश मटर नहीं आते, गर्मी का सीज़न है। इसको भी हल्का सा भून लेंगे। फ्रोज़न मटर को ज़्यादा वक्त नहीं लगता है फ्रेंड्स, तो ये जल्दी कुक हो जाता है। इसके बाद मैंने दो टमाटर ऐड किया है चॉप किया हुआ।
और इसको भी बारीक चॉप करना है, अच्छे से इसको थोड़ा सा कुक करना है। इसको ढक कर पकाएंगे तो ये जल्दी कुक हो जाएगा और अच्छे से थोड़ा सा मैश भी हो जाएगा। तो इसको ढक कर मैंने रख दिया था फोर टू फाइव मिनट्स के लिए और ये अच्छा खासा जो टमाटर है ना वो सॉफ्ट हो चुका है। तो इस तरह से थोड़ा सा जो टमाटर को ना अच्छे से मैश कर लीजिएगा और इसके बाद जो बेसिक से मसाले हैं वही ऐड होता है। नॉर्मल जो मसाले हम सभी में डालते हैं तो इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा मिर्ची पाउडर ज़्यादा सा और साथ में इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, अच्छा सा कलर देगा। और थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करना है स्वाद के हिसाब से। इसमें ऐड करूँगी नमक, जिस हिसाब से मेरे चावल है ना उस हिसाब से मैंने नमक ऐड किया है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं डाल दूँगी बॉईल किया हुआ क्यूब्स में कटे हुए ये आलू है। आप चाहे तो इसके बदले ना पनीर भी ऐड कर सकते हो। और इसमें हल्का सा पानी ऐड करेंगे, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और इसको ढक कर रख देंगे फ्यू मिनट्स कुक होने के लिए। तो थोड़ी ही देर बाद ये अच्छे से कुक हो जाता है, आलू में भी जो मसाले का ना फ्लेवर आ जाता है। इसके बाद बस इसमें ऐड करना है ये बासमती राइस बॉईल किया हुआ। मैंने प्लेट में इसलिए डाल कर रखा था ताकि ये ठंडा हो जाएगा ना तो और भी ये खिले खिले बनते हैं। तो कोई भी चावल अगर बच जाता है तब भी आप उसको इस तरह से बना सकते हैं। इसके बाद मैंने एक चम्मच भर के पाव भाजी का मसाला ऐड किया है, जिससे कि ये Tawa pulao का जो रेसिपी है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा धनिया पत्ता और एक नींबू का रस पूरा ऐड करेंगे, क्योंकि पाव भाजी में यही सारी चीज़ें मोस्टली डलती है, मसाले डलते हैं, नींबू का रस डलता है, सब्जियाँ डलती है। और इसको हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्यू मिनट्स कुक करेंगे और ये Tawa pulao की रेसिपी बनकर तैयार है, बिल्कुल street style की और बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स। ऐसे ही आप इसको खा सकते हो, ये भी वन पॉट मील के जैसा है। ऊपर से थोड़ा सा मैंने स्प्रेड कर दिया है धनिया। लुकिंग वाइज बहुत अच्छा है, खाने में तो मज़ा ही आ जाता है। तो आप इसी तरह भी इंजॉय कर सकते हैं। बट इसके साथ मैं बना रही हूँ वेजिटेबल रायता। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया था, थोड़ा सा पानी मैंने ऑलरेडी ऐड कर लिया था और अच्छे से विस्क कर लिया है। इसके बाद मैं ऐड करने वाली हूँ जैसे कि टमाटर, धनिया पत्ता, हरी मिर्च है, गाजर को मैंने थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है। वो सारी चीज़ें आप डाल सकते हैं, अच्छा सा रायता में टेस्ट आता है। तो इसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाला दही में, भुना हुआ जीरा पाउडर और मैगी का मैजिक मसाला। अब इसके बाद जो भी सब्जियां हैं ना वो मैं ऐड कर दूंगी, बारीक चॉप किया हुआ सारे ही कुछ, टमाटर भी ऐड किया है और हरी मिर्च ज़रूर डालिएगा तो रायता का टेस्ट अच्छा आता है। तो बस इस तरह से जो भी सीजनिंग है इसमें आप ऐड करो, थोड़ा सा मैगी का मैजिक मसाला ऐड करेंगे ना तो रायता बहुत अच्छी बनती है। तो बस ये बनकर तैयार है और इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो बेल बज चुकी है, एक तरफ मेरा खाना भी बन चुका है, रोशनी आ गई है, बस ये ड्रेस वगैरह चेंज करेगी, मैं इसको भी खाना निकाल दूंगी। पापा को भी, पापा अभी ज़्यादा वॉकिंग नहीं करते हैं, उनके पैरों में काफ़ी ज़्यादा अभी दर्द है, वो घुटने का जो प्रॉब्लम होता है ना उम्र के साथ साथ और ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है उनको।
और बस उन दोनों को ना मैं खाना दे देती हूँ। तो ये Tawa pulao की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप भी बनाते होंगे फ्रेंड्स, बहुत अच्छे लगते हैं एक्चुअली। और कुछ भी बनाने का मन नहीं होना तो इस तरह की चीज़ें बना लिया कीजिए, बहुत अच्छा एक तो टाइम सेव होता है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो साथ ही साथ वेजिटेबल रायता रख दिया है मैंने और ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर दिया है और एंजॉय कीजिए आप भी हमारे साथ। तो अब मैं लगा देती हूँ दोनों के लिए ही, तो ये पापा को दे देती हूँ, साथ ही साथ रोशनी को भी निकाल देती हूँ मैं। तो बस मैंने दोनों को दे दिया है फ्रेंड्स। और इसके बाद बनाने वाली हूँ मैं एक और रेसिपी जो कि मीठा होने वाला है फ्रेंड्स और काफ़ी ज़्यादा स्पेशल। तो रोशनी का भी लग गया है प्लेट और वो अभी जाएगी आराम से खाएगी, फिर पढ़ने बैठ जाती है। साथ ही साथ अब इसका भी थोड़े दिन बाद वैकेशन शुरू होने वाला है फिफ्थ से।
तो फ्रेंड्स मेरे पास रखा था ये पका हुआ आम और मैं बनाने वाली हूँ Mango pudding. बहुत ज़्यादा इजी है, सिंपल तरीके से बिल्कुल बन जाता है। और अभी जैसे कि मैंगो का सीज़न है तो मैंगो की बहुत सारी रेसिपीज बनती है, उसमें से एक पुडिंग है जो झटपट से बन जाता है और घर में सारी चीज़ें अवेलेबल होती है। तो चलिए इसको बनाते हैं।
तो ये समर स्पेशल रेसिपी है क्योंकि अभी आम की बहार है फ्रेंड्स। तो ये दो आम है करीब कटा हुआ फ्रेंड्स, वो मैंने डाला है। साथ ही साथ इसमें ऐड करने वाली हूँ शक्कर। तो शक्कर आपको उतना ही डालना है जिस हिसाब से जो आम का मिठास है। अगर बहुत ज़्यादा आम मीठे है तो शक्कर कम लगेगा, अगर कम है मीठा तो शक्कर ज़्यादा लगेगा। तो मैंने पाँच चम्मच के करीब करीब इसमें भर के डाला है और इसको ना अच्छे से पीस लूँगी। बिल्कुल कोई भी इसमें टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल अच्छे से ये स्मूथ सा पीसना चाहिए। तो मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया बीच में चम्मच से हिलाते हुए। और ये बिल्कुल जो पल्प है ना मैंगो का तैयार है फ्रेंड्स। और एक तरफ मैंने थोड़ा सा दूध लिया है आधी कटोरी के करीब। और सबसे पहले ये जो है ना मैंगो का पल्प आप देख सकते हो अच्छा सा स्मूथ सा हो रखा है। और ये जो दूध है ऑलरेडी बॉईल किया हुआ है और ठंडा किया हुआ दूध है, इसमें हम कॉर्नफ्लोर मिक्स करने वाले हैं जिससे कि जो पुडिंग है ना सेट हो जाती है। तो आधी कटोरी दूध में मैंने डाला है दो चम्मच भर के ये कॉर्नफ्लोर है। इससे क्या होगा, ये पुडिंग आपकी अच्छे से सेट हो जाएगी बिल्कुल और थिकन भी हो जाती है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने पैन चढ़ा दिया गैस पे, बिल्कुल स्लो फ्लेम कर दिया है और इसको फोर टू फाइव मिनट्स ये जो मैंगो पल्प है ना इसको अच्छे से थोड़ा सा कर लेंगे, चलाते हुए पका लेंगे। थोड़ा सा ये भी थिकन हो जाता है फ्रेंड्स। और अच्छे से फोर टू फाइव मिनट्स बिल्कुल स्लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली चलाते हुए मैंने पकाया था। और अब इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ, देख सकते हो कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। और इसके बाद ये जो कॉर्नफ्लोर और दूध का मिक्सचर है ना वो मैं ऐड करने वाली हूँ। तो ये कॉर्नफ्लोर का जो मिक्सचर है इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए, अच्छे से घुला हुआ है ना उसी को डालना चाहिए। और अच्छे से कंटिन्यूस मैं चार से पाँच मिनट और कुक करूँगी। ये थोड़ा सा थिक होने लगता है, साइड का जो पैन है ना वो छोड़ने लग जाता है फ्रेंड्स। तो बिल्कुल इस तरह से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए कि पैन छोड़ने लगे। तो इसको कंटिन्यूसली मैंने स्लो फ्लेम पर अच्छे से पका लिया है और आप देख सकते हो।
तो ये पक चुका है। अब इसको क्या करना है, किसी भी मोल्ड, ग्लास के मोल्ड में, स्टील के मोल्ड में, कैसा भी चाहो आप जमा सकते हो। तो इस तरह से जितने भी ये है ना, सारा मिक्सचर को मैंने दो बोल में करीब डाल लिया है। दो बोल के करीब ही इसमें आया था फ्रेंड्स, तो उसमें मैंने अच्छे से भर लिया है। अब इसको फ्रिज में रख दीजिए दो घंटे के लिए या जब तक ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये मैं अभी रख देती हूँ, बाकी का जो काम है ना वो मैं कर लेती हूँ क्योंकि टाइम हो जाता है रोशनी को कोचिंग छोड़ने जाने का फ्रेंड्स। तो ये आराम से फ्रिज में रहेगा, जब खाने का मन होगा तब हम लोग निकाल के खा लेंगे फ्रेंड्स। तो इसको मैंने फ्रिज में रख दिया है सेट होने के लिए। अभी काफ़ी ज़्यादा टाइम है फ्रेंड्स, तो फटाफट से मैं थोड़ा सा इवनिंग की तैयारी भी कर लूँगी क्योंकि रोशनी को अभी मुझे छोड़ने भी जाना होगा, तो टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलता है। तो अभी फटाफट से एक स्पेशल सी रेसिपी बनाती हूँ जो कि होने वाला है मिर्ची का सालन। इसको भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
फ्रेंड्स उसको मैंने जमने रख दिया है पुडिंग को। जब ठंडा हो जाएगा ना तो वो खुद से ही निकल जाता है, तो बाद में उसको टेस्ट करने वाले हैं। ये मिर्ची है जो बड़ी वाली मिर्च होती है ना, तो इसका मैं बनाने वाली हूँ सालन। फटाफट से ये बनता है और जैसे कि इसमें मूंगफली वगैरह डलती है, थोड़ी सी जो लंबी वाली जो मिर्च होती है ना, मोटी वाली, आप देख सकते हो, ये थोड़ी सी कम तीखी होती है और इसका सालन बनता है, बहुत अच्छा लगता है। स्पेशली बिरयानी के साथ भी ये अच्छा जाता है। तो इसको अभी मैं बना लेती हूँ। एक्चुअली शाम का समय मुझे बिल्कुल भी वक्त नहीं मिलता है एडिटिंग करने का, और रोशनी का थोड़ी देर बाद ना टाइम हो जाएगा फ्रेंड्स कोचिंग छोड़ने का। और आज इतनी ज़्यादा धूप है ना, क्या ही बताऊँ, और छोड़ने जाना पड़ेगा मुझे। तो फटाफट से कुछ कुछ काम जैसे कि शाम का भी मैं कर लेती हूँ। तो अभी मैं इसको बना लेती हूँ, शाम के डिनर के लिए भी ये हो जाएगा।
तो ये मैंने कुछ हरी मिर्च ली है जिसको बीच में से हल्का सा चीरा लगाना है क्योंकि इसको हम फ्राई करते हैं। फ्राई करने के बाद अगर आप इसमें चीरा नहीं लगाते हो ना तो मिर्ची फूटती है तेल में डालने के बाद, तो इसीलिए थोड़ा सा केयरफुली करना पड़ता है। इसको चीरा लगा दीजिए तो ये फूटेंगे नहीं उतने थोड़ा सा। और इसके बाद सारी मिर्ची को मैंने स्लिट कर लिया, बीच में हल्का सा बस कट लगाना है। और मिर्ची का जो सालन बनता है ना उसके लिए थोड़े से मसाले करने होते हैं। सबसे पहले मैंने थोड़ा सा मूंगफली डाला है और इसको अच्छे से भून लेंगे फ्रेंड्स। हल्के आंच पे बिल्कुल भूनना है, थोड़ा सा ये चटकने लगता है। और इसके बाद मैंने ऐड किया है खसखस होता है ना जो पॉपी सीड, उसको भी ऐड किया है। थोड़ा सा थोड़ा सा तिल के दाने ऐड किए हैं और इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसको फ्यू मिनट्स कुक कर लेंगे। जो कच्चापन है वो मसाले का हट जाता है मूंगफली वगैरह का। अब इसमें ऐड करने वाली हूँ नारियल एक चम्मच के करीब। आप चाहे तो जो साबुत जो नारियल होता है ना, जो कोकोनट, उसको छोटे टुकड़े में कट करके भी डाल सकते हो। मेरे पास ये डेसिकेटेड कोकोनट था, जो ड्राई वाली कोकोनट होती है ना, नारियल का चूरा, उसे ही मैंने एक चम्मच के करीब डाला है। इसका भी यूज़ आप कर सकते हो। तो इसको भी साथ ही साथ मैंने भून लिया है और ये हल्का सा खुशबू आने लगती है फ्रेंड्स। बस इसको निकालूंगी एक प्लेट में और इसको बिल्कुल ठंडा होने देते हैं।
तो ठंडा होने के बाद इसको पीसना होता है बिल्कुल फाइन पेस्ट में। तो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ, जैसे कि ये ठंडा हो चुका है, इसको मिक्सी जार में ऐड कर लेती हूँ। थोड़ा सा इसमें अदरक और साथ में इसमें लहसुन ऐड करेंगे। अभी इसमें मैंने हल्का सा पानी ऐड कर दिया है। पानी आप बाद में ऐड कीजिएगा थोड़ा थोड़ा करके। और साथ ही साथ इसमें मैंने थोड़ा सा जैसे कि अदरक और लहसुन ऐड कर लिया है, ये भी साथ में पिस जाएगा। तो अब इसको पीस लेती हूँ। तो ये जो ड्राई मसाला है इसको मैं पीस रही हूँ, थोड़ा सा बीच बीच में पानी डालते हुए और थोड़ा सा चम्मच से चलाते हुए इसको पीस लूँगी, क्योंकि हमें चाहिए बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट फ्रेंड्स। तो यही मिर्ची के सालन में इसका पेस्ट तो बीच में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर और चम्मच से हल्का सा हिलाते हुए मैंने अच्छे से इसको पीसा है। बिल्कुल स्मूथ सा चिकना सा बिल्कुल पेस्ट हो जाना चाहिए। तो आप देख सकते हो इस तरह का ये पेस्ट बनकर तैयार है। और ये जो मिर्ची वाला सालन है ना, स्पेशली बिरयानी के साथ अच्छा लगता है, रोटी पराठे के साथ भी अच्छा जाता है। तो अब बना लेते हैं मिर्ची का सालन। थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने और इसमें सबसे पहले फ्राई कर लेंगे ये मिर्च को। तो बस हल्का सा कलर आ चुका है, इसको निकाल लेती हूँ एक प्लेट में और इसी ऑयल में जो है ना बाकी का मसाला हम प्रिपेयर कर लेंगे। तो बीच में हमने थोड़ा सा स्लिट किया था ना, इसी वजह से मिर्ची फूटी नहीं है, वरना डायरेक्ट आप डाल दोगे ना तो मिर्ची फूट जाती। कई बार इसके बीज भी बहुत ज़्यादा उछलते हैं फ्रेंड्स। अब इसी तेल में मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड किया, उसको पकने देते हैं और बारीक चॉप किया हुआ इसमें प्याज ऐड कर लेते हैं। अब प्याज को हल्का सा गोल्डन होने तक भून लेंगे। ओवर कुक नहीं करना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ओवर कुक कर देंगे तो वो टेस्ट नहीं आता। हल्का सा बस इसको भूनना है और गोल्डन कलर आ चुका है। इसके बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड किया है, मिर्ची पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कीजिएगा क्योंकि ये मिर्च तीखी नहीं होती है। धनिया पाउडर और स्वाद के हिसाब से मैंने इसमें डाला है नमक। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चार से पाँच करी पत्ता। आप प्याज भूनते समय ही डाल लेना, अच्छे से ये कुक हो जाता, मैं भूल गई थी बिल्कुल, तो अभी मैं डाल रही हूँ। तो मसाले के साथ इसको थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का फ्लेम रखना है ताकि मसाले जले नहीं, और साथ ही साथ करी पत्ता इस समय भी पक जाता है वैसे तो। अब मैं इसमें डाल दूँगी ये जो मसाले हैं ना जो हमने तैयार किए थे मूंगफली वगैरह का, उसको ऐड कर दिया है और इसको बिल्कुल स्लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। Few minutes, three to four minutes अच्छे से इसको पकाइएगा। ये भी साइड जो कॉर्नर्स है ना आप देख सकते हो छोड़ने लगता है। अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करेंगे। तो मैंने इसमें एक छोटी कटोरी के करीब इसमें पानी ऐड किया है। अब इसमें फ्राई किया हुआ जो मिर्च है ना वो ऐड कर दूंगी। अब क्या होगा, इसके साथ भी ये पकेगा, जो फ्लेवर है ना आ जाता है। और इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा इमली का पानी। इमली को मैंने हल्का सा फुला के रख दिया था, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है इमली का टेस्ट, बट इसमें अच्छा आता, मैं डालती हूँ इसलिए मैंने आपको बताया। और बिल्कुल थोड़ा सा गुड़ ऐड करना है तो इसका जो बैलेंस हो जाता है ये सारा कुछ। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स, ढक कर रख देंगे फोर टू फाइव मिनट्स या सेवन मिनट्स, जब तक ये अच्छे से थिक ना हो जाए। बीच बीच में थोड़ा सा चला लीजिएगा। तो आप देख सकते हो फ्यू मिनट्स मैंने इसको कुक किया था, ये अच्छा खासा थिक हो चुका है। मिर्च में जो भी फ्लेवर है ना आ चुका है।
तो बस ये बन चुका है, इसको डिश आउट कर लेती हूँ। एंजॉय कीजिए विद बिरयानी, पुलाव या पराठे रोटी के साथ, बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स। पराठे से भी ये काफ़ी अच्छी लगती है, चटपटी जैसी, और ये ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है, इसलिए थोड़ा सा मिर्च पाउडर अच्छा खासा डालिएगा तो अच्छा लगेगा। तो ये बनकर तैयार है Mirchikasalan. और इसके बाद जो कोचिंग का भी टाइम होने लगा है तो फटाफट से जो है ना कपड़े वगैरह मैं उतार लेती हूँ। आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा धूप है, ऊपर से गर्म हवा चल रही है। बट कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना आप स्किप नहीं कर सकते हो, आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो आपको निभानी ही पड़ती है, उसको छोड़ नहीं सकते आप। तो रोशनी को कोचिंग छोड़ने जाना होता है फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा धूप है, तो कपड़े वगैरह मैंने फटाफट से जो है ना थोड़े बहुत जो है सूख चुके थे, उसको घड़ी करके मैं रख दूँगी। और इसके बाद मैं रेडी हो चुकी हूँ, मैंने फुल ड्रेस पहने हैं क्योंकि फ्रेंड्स बाहर में बहुत ज़्यादा धूप है। और रोशनी को भी मैं यही बोलती हूँ फुल हैंड के कपड़े पहनना, क्योंकि टैनिंग हो जाता है बहुत ज़्यादा। मेरे भी जितने ओपन जो है ना फिंगर के हिस्से का, हैंड का, पाम का, वो पूरे अच्छे खासे बिल्कुल टैन हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो जितना हाथ ढका रहता है उतनी तक सेफ़ है, जहाँ खुला रहता है तुरंत टैन हो जाते हैं। तो सारे लाइट्स वगैरह सारा कुछ ऑफ कर दिया है, इसीलिए मैंने ड्रेस वगैरह चेंज कर लिया था, फुल ड्रेस पहनी हूँ। चेहरे पे मास्क लगा के ही जाते हैं, फुल कवर अप करके, साथ में आँख में गॉगल्स लगा के जाती हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गर्म हवा चलती है। उसको मैं छोड़ के आ गई थी फ्रेंड्स, और उसको ले के भी आ गई थी। कोचिंग का टाइम एक घंटा का होता है, चार से पाँच। और इसके बाद मैं आते ही Kitchen में लग गई, वही ड्रेस पहने हुए। मैंने भिंडी वगैरह को अच्छे से वॉश करके कट कर लिया था। तो मैंने थोड़ा सा तेल डाला है, साथ ही साथ जीरा ऐड कर लिया है। भिंडी की भुजिया बनाने वाली हूँ, अच्छी सी कुरकुरी जैसी। और इसमें थोड़ा सा जो है ना जीरा, साथ में सरसों भी मैंने ऐड किया है। इसको पकने के बाद मैंने हल्का सा हल्दी को पका लिया था और इसके बाद इसमें भिंडी ऐड कर देती हूँ। तो जब आप भिंडी पकाते हो ना तो थोड़ा सा उसमें जीरा और साथ ही साथ सरसों भी ऐड करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस समय जैसे कि हल्दी डालने से क्या होता है, कच्चापन हट जाता है और फिर भिंडी को भूनते हैं ना तो वो अच्छी बनती है और जो कच्चापन है हल्दी का आता भी नहीं है फ्रेंड्स। तो इस तरह से करना है, बस स्लो फ्लेम पर थोड़ा सा हल्दी को डाल देना है ताकि वो जले नहीं। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी आधा नींबू का रस। नींबू का रस ऐड करने से क्या होता है ना फ्रेंड्स, ये आपकी जो भिंडी है ना चिपचिपी नहीं बनती है, तो अक्सर मैं डालती हूँ। और इसको अच्छे से मिक्स करके अब इसको रख दूँगी ढक के, बीच बीच में चलाते जाऊँगी ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो तो इसको मैंने ढक दिया है और बीच में चला लिया था, अच्छा सा कलर आने तक इसको पकाना है, जो कच्चापन है ना बस भिंडी का हट जाए। तो मैं सारी शूटिंग जो करती हूँ ना, सारा रिकॉर्ड अपने मोबाइल से ही करती हूँ, तो कई बार मोबाइल भी काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो इस तरह से जो है ना फ़ोटो क्लियर नहीं आती है। तो ये अच्छे से पक चुका था भिंडी फ्रेंड्स। लास्ट में इसमें क्या करना है, ऐड करना है स्वाद के हिसाब से नमक और इसमें धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर थोड़ा सा अच्छा डालिए तो ही भिंडी का टेस्ट आता है।
और इसके बाद हल्का सा पानी का छींटा मारेंगे, मिक्स कर लेंगे ताकि ये जले नहीं। पानी का छींटा जब मारते हैं ना तो क्या होता है, मसाले जलते भी नहीं है और भिंडी आपकी कुरकुरी बनती है। इसको थोड़ा सा फैला लिया, इसको ढककर फ्यू मिनट्स और कुक होने देंगे। और थोड़ी देर बाद ये कुरकुरी सी भिंडी मसाले वाली बनकर तैयार है। तो बस मैंने इसको बोल में निकाल लिया है। ये कुरकुरी भिंडी तैयार है। रोशनी का ये फेवरेट है, जैसे कि उसका एक तो पनीर और साथ ही साथ भिंडी बहुत ज़्यादा उसको अच्छी लगती है। तो ये बहुत ही अच्छा सा कलर आया है, साथ में अच्छी खासी कुरकुरी बनी है फ्रेंड्स। और इसके बाद ना शाम का वक्त हो चुका था फ्रेंड्स, मैं अब पुडिंग को डीमोल्ड करने वाली हूँ और इस तरह से मैंने निकाल लिया है और ये बस बनकर तैयार है। और इसको इस तरह से मैंने निकाला है, थोड़ा सा साइड में मैंगो रख दिया है। तो आज शाम को यही थोड़ा थोड़ा तीनों लोग खा लेंगे फ्रेंड्स। आज मैंने कोई चाय वाय नहीं बनाई है, वैसे भी काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो रखी है तो चाय पीने का भी मन भी नहीं है। सुबह में ज़रूर टाइम लगता है कि हाँ भैया चाय पीना है, बट शाम के समय उतना ज़्यादा नहीं लगता, लगता कुछ ठंडा पिया जाए। तो ये ठंडा ठंडा हम लोग खा लेंगे फ्रेंड्स। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ये Mango pudding बनाना बहुत ज़्यादा ईजी है, फटाफट से बन जाता है। अगर मैंगो मीठे हैं अच्छे खासे तो कम शक्कर ऐड करना है और बहुत अच्छे बन के निकलते हैं। तो दूसरा भी मैंने डीमोल्ड कर लिया है और इस तरह से एंजॉय कीजिए। बहुत ज़्यादा अभी मैंगो का सीज़न है, बनाइए डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेसिपी। अब टेस्ट करने की बारी, तो जो मैंने शक्कर ऐड किया ना बिल्कुल परफेक्ट हुआ था, क्योंकि ये आम जो है ना उतने ज़्यादा मीठे नहीं थे फ्रेंड्स। तो उस हिसाब से अगर मीठे वाले आम होते हैं तो बहुत अच्छे बनते हैं फ्रेंड्स। और इस तरह से अच्छा खासा ये सेट हो चुका था, बहुत टेस्टी लग रहा था फ्रेंड्स। और पापा को भी अब मैं दे देती हूँ, रोशनी को भी अच्छा लगा। और बस इस तरह से आज शाम को यही था मीठा। तो रोशनी अपना पढ़ने बैठ गई है, कल इसका लास्ट स्कूल चलेगा, फिर हॉलीडे पड़ जाएंगे तो फिर बहुत अच्छा रहेगा। सुबह का जो टिफ़िन वगैरह बनाने का झमेला थोड़े दिन नहीं रहेगा फ्रेंड्स। और थोड़ा सा समर वैकेशन में कुछ कुछ प्लान करेंगे, कहीं मूवी वगैरह देखने जाएंगे। बस इसी तरह से सतना में कुछ है भी नहीं फ्रेंड्स देखने लायक, बच्चे को कहाँ ही ले जाए। तो छोटा सा जगह है ये, छोटी सी सिटी है। तो बस इस तरह से जो है ना, रोशनी से मैंने पूछा था कि रोटी बनाऊं कि पराठे, क्योंकि भिंडी है साथ में Mirchikasalan, तो उसने बोला कि पराठे सेक लो मम्मा, पराठे अच्छे लगेंगे। तो, तो थोड़े से मैंने पराठे सेक लिए हैं और दोपहर का जो पुलाव है ना, tawa pulao, वो भी रखा है, वो मैं रात में खा लूँगी और थोड़े से पराठे ले लूँगी, हो जाएगा सबके लिए। और इसी तरह से जो है ना नाइट का डिनर जल्दी बन जा रहा है, आज फटाफट से कर लूँगी क्योंकि फिर एडिट करने में भी टाइम जाता है फ्रेंड्स, वैसे ही टाइम नहीं मिलता है मुझे ये अप डाउन करते करते। और गर्मी का टाइम है तो और भी स्पीड थोड़ा सा कम ही हो जाती है। ठंडी के टाइम में आप एंजॉय करते हो हर एक काम को, बट गर्मी के टाइम थोड़ा सा इरिटेटिंग होता ही है। तो बस पराठे भी बन चुके हैं, सारा कुछ कंप्लीट हो चुका है।
तो फ्रेंड्स मैंने रखा है थोड़ी सी भिंडी, मिर्ची का सालन और साथ में पराठे। ये तैयार है डिनर।
तो फ्रेंड्स डिनर बन चुका है, आप भी आइए एंजॉय कीजिए हमारे साथ। तो आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और ट्राई जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स मिलते हैं कोई अनदर ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए tata and bye bye, take care.